स्वर्गवासी श्रीमती अलका हेमंत पाटिल इनके स्मृति प्रीत्यर्थ। अंध अपंगों को नई नई ऊंचाइयां प्राप्त करने के लिए प्रेरित करने वाली लेखमाला। Client service department, national association for the blind, India के ग्रामीण अपंग सशक्तिकरण कार्य के लिए समर्पित। विजेता Mahesh Deokar. अपनी योग्यता सिद्ध करना यह मानव के व्यक्तिमत्व का अभिन्न अंग है। हर मनुष्य प्राणी अपनी योग्यता का सही मूल्यांकन कर अपने आप को दुनिया में पेश करता है। जिनके अंदर स्वाभिमान जागृत होता है, वे कभी भी अपनी योग्यता स्थापित करने से पीछे नहीं हटते। जब वे प्रण कर लेते हैं कि मैं दुनिया को जरूर दिखा दूंगा कि मैं अपने आप को आज की दुनिया की स्पर्धा प्रणाली में भी मेरी योग्यता का प्रमाण जरूर दे सकता हूँ। ऐसे व्यक्ति के जीवनयापन दौरान किसी मुश्किल स्थिति का सामना करना पड़ता है तो वह योग्य मार्गदर्शन मिलने पर सही रास्ता अपनाकर अपनी योग्यता साबित करने में जरूर सफल होता है। अपने जीवन में पांचवी कक्षा में पढ़ने वाले महेश को जब दृष्टिहीनता का सामना करना पड़ा तो उसने योग्य मार्गदर्शन द्वारा अपने जीवन में जो सफलता प्राप्त की वह सचमुच ही सबको स्तंभित कर देगी। ऐसे ही श्री Mahesh Deokar का परिचय आज हम करने वाले हैं। ठाणे जिले के डोंबिवली नामक शहर में एक आम औद्योगिक कारीगर के घर में महेश का जन्म हुआ। जन्म से ही महेश की दाहिनी आंख कानी थी। महेश का लालन पालन उस परिवार में सही ढंग से हुआ। जब वह स्कूली शिक्षा लेने योग्य हुआ तो पास वाले ही स्कूल में ही दाखिला लेकर पढ़ने लगा। स्कूल में बच्चे उसे उसके कानेपन के कारण चिढ़ाते थे। हर बार महेश कसमसा कर रह जाता। घर आकर माँ बाप के सामने रो देता। घर की आर्थिक स्थिति सामान्य थी, फिर भी माता पिता बेटे के कानेपन को दूर करने के लिए जानकारी प्राप्त करते थे। एक दिन माता पिता को पता चला कि मुंबई में आंख का कानापन दूर करने की शस्त्रक्रिया यशस्विता से की जाती है। माता पिता ने अपनी सारी पूंजी लुटाकर महेश की आंख की जांच करने पर डॉक्टर ने उसे सही करने का भरोसा दिया। डॉक्टर के सुझाव के अनुसार महेश उस अस्पताल में दाखिल हुआ और शस्त्रक्रिया करने की तारीख और समय निश्चित हुआ। कहते हैं न मनुष्य क्या करना चाहता है और उसे उसका फल क्या मिलता है, यह तो उसका भाग्य ही निश्चित करता है। महेश की आंख की शस्त्रक्रिया जब शुरू हुई तब उस डॉक्टर ने उसके दाहिने आंख की बजाय बाएं आंख पर शस्त्रक्रिया कर दी। शस्त्रक्रिया के पांच दिन बाद जब डॉक्टर को उसकी गलती का एहसास हुआ, फिर उसने दोनों आंखों पर शस्त्रक्रिया कर सब कुछ सही करने का आश्वासन देकर फिर एक बार शस्त्रक्रिया की। हाय दुर्दैव!
इसी प्रक्रिया में महेश को आंखों की दृष्टि गंवानी पड़ी। मायूसता से भरा परिवार बड़ी मुश्किल से इस स्थिति से संभलने में दो वर्ष लगे। दो वर्ष पश्चात उन्होंने महेश को Victoria Memorial School for the Blind, Dadar में उसके पढ़ाई के लिए दाखिल करवा दिया। वह एक रहिवासी स्कूल था। वैसे महेश ने सातवीं कक्षा उत्तीर्ण की। उस दौरान नाब इंडिया के काउंसलर श्री हेमंत पाटिल महेश के घर पहुंचे। उन्होंने महेश के परिवार को सही ढंग से फैमिली काउंसलिंग की। उस समय दृष्टिबाधितों के लिए समावेशी शिक्षण पद्धति विकसित हो गई थी। तो महेश के माता-पिता को उसके बारे में सही जानकारी उपलब्ध कर उन्हें आठवीं कक्षा से आगे की पढ़ाई के लिए महेश का दाखिला अपने ही शहर के सामान्य स्कूल में लेने की सलाह दी गई। उनके माता-पिता ने सामान्य स्कूल पढ़ने में जो कुछ बाधाएं आएंगी और उसे कैसे दूर किया जाए उस पर विस्तृत चर्चा की। जब वे पूरी तरीके से आश्वस्त हो गए और समय-समय पर काउंसलर का मार्गदर्शन होते ही रहेगा तब उन्होंने काउंसलर की सलाह मान ली। जब महेश अपने पास वाले प्रतिष्ठित तिलक विद्यालय में दाखिला लेने पहुंचा तो वहां के मुख्य अध्यापक ने अंधत्व की वजह से उसे दाखिला देने से इनकार कर दिया। वे कहने लगे कि हमारा स्कूल एक नामांकित स्कूल है और हमारे विद्यार्थियों का शिक्षा स्तर बहुत ऊंचा होता है। वे हमेशा शालांत परीक्षा में हमारे शहर में अव्वल दर्जा प्राप्त करते हैं। हमने उनको समझाना चाहा कि अंधत्व का परिणाम बुद्धिमत्ता पर नहीं होता है, फिर भी सब व्यर्थ। निराशा से हम सब डोंबिवली के दूसरी स्कूल सवा जोशी विद्यालय में महेश का दाखिला लेने पहुंचे। तब वहां के मुख्याध्यापक ने हमारी बातें समझकर महेश को एस वी जोशी स्कूल में आठवीं कक्षा में दाखिला दे दिया। उसी दिन से जब जब समय समय पर महेश को मैं मिलने जाता था तो उसे जरूर याद दिलाता कि अंधत्व के कारण तिलक विद्यालय ने तुम्हें दाखिला नहीं दिया था। उन्हें अपने स्कूल की विद्यार्थियों की योग्यता के बारे में जो गर्व की बाधा हुई थी, उस गर्व का हरण तुम्हें कर अगर अपना स्वाभिमान, सम्मान और दृष्टिबाधितों की योग्यता सिद्ध करनी है तो प्रण कर लो कि मैं शालांत परीक्षा में तिलक विद्यालय के किसी विद्यार्थी से ज्यादा गुण जरूर प्राप्त कर दिखाऊंगा। तीन वर्षों तक महेश इसी प्रण के साथ अपनी पढ़ाई में व्यस्त हो गया। महेश की माता उसका अभ्यासक्रम उसे पढ़कर सुनाती थी और उसने नैप के टॉकिंग बुक्स तथा ब्रेल बुक्स से भी पढ़ाई करने की मदद प्राप्त की। जब महेश शालांत परीक्षा में सबसे अधिक गुण पाकर डोंबिवली से अव्वल नंबर लेकर उत्तीर्ण हुआ तो वह खुशी से मिठाई का बक्सा लेकर मेरे पास आया। मैंने महेश को सलाह दी कि मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि आपने तिलक विद्यालय के विद्यार्थियों से अधिक गुण प्राप्त कर लिए हैं।
इसीलिए आप सबसे पहले तिलक विद्यालय जाकर वहां के मुख्याध्यापक को पहले मिठाई दो और बताओ कि मैं डोंबिवली में प्रथम क्रमांक प्राप्त कर उत्तीर्ण हुआ हूँ। यह करने के बाद ही मैं आपसे मिठाई स्वीकार करूंगा। महेश ने ऐसा ही किया, लेकिन उसका परिणाम यह हुआ कि आगे चलकर कई अंध विद्यार्थियों को तिलक विद्यालय में पढ़ाई करने का मौका मिलता गया। यह महेश के प्रण, लगन तथा मेहनत का असर था। जब यह बाजी जीतने वाला महेश जब बाजीगर सिद्ध हुआ तो उसने अपने आने वाले जीवन में भी सफलता की मंजिलें कदम दर कदम हासिल ही करता रहा। महेश ने मुंबई विद्यापीठ से संस्कृत विषय लेकर कला शाखा की पदवी प्राप्त कर ली और मास्टरेट करने के लिए वह पूना यूनिवर्सिटी में दाखिल हुआ। वहीं से उसने संस्कृत विषय लेकर एम ए उपाधि प्राप्त कर ली। संस्कृत पढ़ते पढ़ते वह बुद्ध धर्म से जुड़े हुए संस्कृत वांग्मय से परिचित हो गया, जिससे वह बुद्ध वांग्मय से पूरी जानकारी हासिल करने लगा। तो उसे समझ आ गया कि वह जानकारी पाली भाषा में अधिक उपलब्ध है। तो उसने पाली भाषा सीखकर मास्टरेट की उपाधि प्राप्त कर ली। संस्कृत विषय लेकर जब महेश मास्टरेट कर रहा था तो उसकी पहचान अपने एक सहपाठी से हुई जो महेश उसे किसी भी प्रकार की मदद करने के लिए अपने आप को प्रस्तुत कर देती थी। धीरे धीरे दोनों में एक रिश्ता कब प्यार के बंधन में बंध गया ये दोनों को भी समझ में नहीं आया। मास्टरेट की डिग्री हासिल कर महेश को पूना यूनिवर्सिटी द्वारा संस्कृत भाषा सिखाने के लिए प्रोफेसर पद पर नियुक्त कर लिया। उसने उस प्रियतमा के साथ शादी के लिए घर वालों की मंजूरी लेकर दोनों विवाह बंधन में बंध गए। आगे चलकर महेश को संस्कृत और पाली भाषा लेकर डॉक्टरेट करने की फेलोशिप भी पूना यूनिवर्सिटी से मिल गई। तब वे दोनों पति पत्नी इन दोनों भाषाओं की पढ़ाई के लिए छह मास जापान गए। अब उन्होंने आगे चलकर संशोधन कर अपनी डॉक्टरेट की उपाधि हासिल कर ली। महेश पिछले कई वर्षों से पूना यूनिवर्सिटी से जुड़कर वह पाली और संस्कृत भाषा का विभाग प्रमुख पद विभूषित कर रहा है। दो दशकों पहले यह योग्यता हासिल करना सचमुच ही प्रशंसनीय है। इसकी प्रगति में उनके माता-पिता और काउंसलर का सहयोग तो प्रमुख भूमिका अदा करता रहा, परंतु जो जेता बनने का प्रण महेश ने लिया था और वह प्रतिज्ञा पूरी करने के लिए जिस लगन, अविरत परिश्रम और अदम्य साहस का परिचय महेश ने दिया, वह सचमुच ही सराहनीय था, जिसमें छलक रहा था उसका स्वाभिमान, उसका आत्मसम्मान और जेता बनने की ललक।
उसके द्वारा महेश ने स्थापित कर दिया कि वह बन गया है दुर्भाग्य को भाग्य में तब्दील करने वाला विजेता। विजेता बनने के लिए महेश और उसके माता पिता ने जिस लगन के साथ मेहनत कर उसका भविष्य उज्जवल कर दिया, उससे कहने को जी चाहता है कि मेहनत हमारा जीवन, मेहनत हमारा नारा, मेहनत से जगमगालो अपनी तकदीर का सितारा। हेमंत ज पाटिल, मानद सचिव, National Association for the Blind, India.